हेलो दोस्तों, Tunni ki rasoi में आज आप लोगों का स्वागत है। अभी मैं गांव आई हुई हूँ, इसलिए गांव के चूल्हे पे चिकन बनाने जा रही हूँ। चिकन बनाने के लिए मैंने ½ kg प्याज काट लिया है बारीक, 1 kg chicken लिया है और ये नमक स्वाद अनुसार लिया है, मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर 1 चम्मच, लौंग 3, छोटी इलायची 2 पीस, 1 चम्मच अदरक पेस्ट है, 1 चम्मच लहसुन पेस्ट है और ये सिलबट्टे पर मैंने गरम मसाला पीस लिया। अब मैं चूल्हे पे कढ़ाई चढ़ाने जा रही हूँ। कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें तेल डालूंगी। 150 ग्राम तेल मैंने डाल दिया। तेल गर्म हो चुका है। उसमें पहले छोटी इलायची और लौंग डाल दिया है मैंने। रहमान रहीम। अब मैंने प्याज डाल दिया। इसका बिरयानी पहले मैं निकाल लूँगी गुलाबी होने पर, देख सकते हैं। तरीके से धो लिया है। टेस्टी होता है, हर खाना टेस्टी होता है, इसलिए मैं लकड़ी के चूल्हे पर खाना बना रही हूँ, चिकन बना रही हूँ।
मेरा गुलाबी हो चुका है, अब मैं इसे निकाल लूँगी। बिरयानी गुलाबी हो चुका है, अब इसे मैं निकाल लूँगी। मैं आधा पकने दूँगी। बिरयानी गलबल हो रहा है, अब थोड़ा और इसे गुलाबी कर लूँगी। उसके बाद मैं चिकन इसमें डाल दूँगी। बिरयानी आधा गुलाबी हो चुका है, अब इसमें मैं चिकन डालूँगी। अब ये सारे मसाले को इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें लहसुन और अदरक डालूँगी। अदरक लहसुन को मैंने डाल दिया है। अब इसको खूब अच्छी तरह से भून लूँगी। देखिए, लकड़ी के चूल्हे पे बहुत ही खुशनुमा कलर आता है चिकन का, या कोई भी सब्ज़ी हो, गांव में बहुत टेस्टी सब्ज़ी तैयार होती है।
देखिए कलर कितना खुशनुमा आया है, कितना बेहतरीन। इसको इसी तरह से बराबर भूनती रहूँगी ताकि खूब अच्छी खुशबू हो इसमें से। जब खुशबू अच्छी निकलने लगेगी तब इसमें गरम मसाला और बिरयानी डालूँगी। अभी इसी तरह से भूनती रहूँगी। कलर बहुत प्यारा आ रहा है ना। ये मेरा चिकन तैयार हो चुका है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें। Thank you, शुक्रिया।